Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Interpreting the Variorum by Professor Stanley Fish. Stanley Fish ने इस एसे को 1976 में लिखा। स्टेनली फिश एक अमेरिकन रीडर रिस्पॉन्स थियोरिस्ट हैं। उन्होंने रीडर और रीडिंग प्रोसेस से रिलेटेड बहुत से वर्क्स लिखे हैं, उनमें से एक आज हम डिस्कस करेंगे। स्टेनली फिश का essay Interpreting the Variorum readers experience of literary text के बारे में है। वेरियोरम ये वर्ड एक लैटिन वर्ड है। इसका क्या मतलब है? वेरियोरम वर्ड का मतलब है एक किताब के मुख्तलिफ एडिशंस को साइड बाय साइड रख कर उनका जायज़ा लेना। जैसा कि आपको स्क्रीन पर एक ही बुक के तीन डिफरेंट एडिशंस नज़र आ रहे हैं, इन तीनों का जायज़ा लेने को वेरियोरम कहते हैं। इससे किसी भी वर्क की ऑथेंटिसिटी का पता कर, चलता है। मतलब ये कि हम एक ही बुक के डिफरेंट एडिशंस को साइड बाय साइड रखते हैं और फिर देखते हैं कि उनके अंदर क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, क्या डिफरेंसेस हैं। इसे हम वेरियोरम कहते हैं। इससे हमें पता चलता है कि वो वर्क कितना ऑथेंटिक है और कितना ऑथेंटिक नहीं है। अब स्टेनली फिश का ये जो एसे है इंटरप्रेटिंग the वेरियोरम, इसकी बात करते हैं। ये एसे फोर पार्ट्स में डिवाइडेड है, मतलब इसके फोर पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट है इंट्रोडक्शन, मतलब फर्स्ट पार्ट के अंदर फिश ने अपना जो मेन आइडिया है, मेन पॉइंट ऑफ व्यू है, उसकी बात की है। सेकंड पार्ट, उसका टाइटल है the case for reader response analysis. उसके बाद है थर्ड पार्ट, जिसका टाइटल है undoing the case for reader response analysis. और उसके बाद लास्ट और फोर्थ पार्ट है जिसका टाइटल है इंटरप्रेटिव कम्युनिटीज़। ये फोर पार्ट्स हैं इस एसे के। हम हर पार्ट को वन बाय वन डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि फिश इसके अंदर क्या कहना चाह रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम इंट्रोडक्शन से। इस एसे के फर्स्ट पार्ट यानी इंट्रोडक्शन के अंदर स्टेनली फिश क्या कहना चाह रहे हैं। अब स्टेनली फिश ने अपने एसे का टाइटल कहाँ से लिया है, यह हम इंट्रोडक्शन में देखते हैं। उन्होंने टाइटल लिया है जॉन मिल्टन की पोइम्स के वेरियोरम एडिशन से, जिसके अंदर मिल्टन के वर्क्स के अंदर मौजूद मुख्तलिफ कंट्रोवर्सीज़ की बात की गई है। मतलब ये कि जॉन मिल्टन के वर्क्स के ऊपर डिफरेंट लोगों ने, डिफरेंट रीडर्स ने अपना एनालिसिस किया, उसके बाद अपनी इंटरप्रिटेशंस दी, अपनी कंट्रोवर्सीज़ की बात की, कमेंट्रीज दी। उन कमेंट्रीज से ये टाइटल लिया है स्टेनली फिश ने, इंटरप्रेटिंग the वेरियोरम।
अब उनको स्टेनली फिश ने डिटेल्ड उनका जायज़ा लिया, उनको पढ़ा और उसके बाद ये कहा कि मिल्टन की पोइम्स के ऊपर की गई कंट्रोवर्सीज़ के ऊपर बात करते हुए कि इन कंट्रोवर्सीज़ को सॉल्व करने की नहीं बल्कि एक्सपीरियंस करने की ज़रूरत है। क्या मतलब? मतलब डिफरेंट रीडर्स ने उन पोइम्स को, जॉन मिल्टन की पोइम्स को पढ़ा, उसका एनालिसिस किया, उसके बाद उस पर अपने कमेंट्स दिए। तो फिश, स्टेनली फिश क्या कह रहा है कि हमें उन कमेंट्रीज़ को पढ़ने की नहीं बल्कि एक्सपीरियंस करने की ज़रूरत है। हम खुद जॉन मिल्टन की पोइम्स को पढ़ें और उसके बाद देखें कि क्या हम भी वही सोच रहे हैं जो दूसरे रीडर्स सोच रहे हैं। तो हमें उन कमेंट्रीज़ को पढ़ने की नहीं, उन्हें सॉल्व करने की नहीं, बल्कि ख़ुद एक्सपीरियंस करने की ज़रूरत है। तो हम किसी भी वर्क के ऊपर किए गए एक एनालिसिस को गलत और दूसरे को सही नहीं कह सकते। मुख्तलिफ़ कमेंटेटर्स की मुख्तलिफ़ राय होती है एक ही सब्जेक्ट पर। फॉर एग्ज़ाम्पल, किसी ने जॉन मिल्टन के वर्क्स को पॉजिटिव रिव्यूज़ दिए तो किसी ने नेगेटिव। हम ये नहीं कह सकते कि पॉजिटिव रिव्यू रिव्यूज़ वाले गलत हैं और नेगेटिव रिव्यूज़ वाले ठीक हैं, बल्कि हमें चाहिए कि हम खुद उनको एक्सपीरियंस करें, उन पोएम्स को पढ़ें और फिर देखें कि क्या हमारे व्यूज़ पॉजिटिव हैं या नेगेटिव। तो फिश का भी यही मानना है कि जो रीडर है, interpreting a text depends completely on a reader and author has little to no role to play. कि किसी भी टेक्स्ट के अंदर जो मेन रोल है वो रीडर का है, ऑथर का नहीं। ऑथर ने क्या लिखा उसका हमें नहीं पता, उसकी इंटेंशंस क्या थी उसका हमें नहीं पता, ना ही टेक्स्ट के अंदर वो मौजूद हैं। टेक्स्ट के थ्रू उसने हमें अपनी इंटेंशंस बताई नहीं, बल्कि रीडर अपने एक्सपीरियंस के थ्रू इन इंटेंशंस को समझने की कोशिश करता है। ये फर्स्ट पार्ट है इस एसे का, जिसका इंट्रोडक्शन देते हुए फिश ने जॉन मिल्टन की पोइम्स की एग्जाम्पल लेते हुए हमें समझाने की कोशिश की है कि किसी भी टेक्स्ट को एनालाइज करने में मेन रोल रीडर का होता है और हमें चाहिए कि हम जो एनालिसिस ऑलरेडी मौजूद हैं उन्हें सॉल्व करने की बजाय खुद एक्सपीरियंस करें, खुद उन पोइम्स को पढ़ें और उनका एनालिसिस करें। इंट्रोडक्शन के बाद है second part, the case for reader response analysis. Stanley Fish formal analysis के ख़िलाफ़ हैं। फॉर्मल एनालिसिस क्या मतलब? फॉर्मल एनालिसिस जो है वो टेक्स्ट को मेन इम्पोर्टेंस देते हैं। उनका ये मानना है कि टेक्स्ट जो है वो मेन सेंटर है, यहाँ से हम मीनिंग ड्रा करते हैं, मीनिंग टेक्स्ट में मौजूद होता है। ये फॉर्मल एनालिसिस का मानना है, जबकि स्टेनली फिश इससे ऑपोजिट सोचते हैं।
Stanley Fish का मानना यह है कि मीनिंग जो है वो रीडर क्रिएट करता है अपने एक्सपीरियंस से, और फिश का ये मानना है कि जजमेंट और इंटरप्रिटेशन टेक्स्ट पे नहीं बल्कि रीडर पे डिपेंड करती है। रीडर अपनी एजुकेशन, ओपिनियन, कंसर्न्स और लिंग्विस्टिक कंपिटेंस को इस्तेमाल करता है मीनिंग ड्रॉ करने के लिए। मतलब ये कि किसी भी टेक्स्ट के अंदर जो मीनिंग मौजूद है वो रीडर अपने एक्सपीरियंस बेस्ड ड्रॉ करता है, उस पर डिपेंड करता है कि वो उसे कैसे इंटरप्रेट करता है, कैसे समझता है। तो ये है second part, the case for reader response analysis, कि रीडर एक टेक्स्ट नहीं बल्कि रीडर जो है वो है सेंटर। फॉर्मल एनालिसिस टेक्स्ट को सेंटर कहते हैं कि हम मीनिंग ड्रा करते हैं टेक्स्ट से, टेक्स्ट पहले आता है और फिर मीनिंग। जबकि फिश का ये मानना है कि सब कुछ, हर चीज़ का सेंटर है रीडर। रीडर अपने एक्सपीरियंस की बेस पर मीनिंग ड्रॉ करता है, वो टेक्स्ट को कैसे इंटरप्रेट करता है वो उसके एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है। सेकंड पार्ट के बाद है third part, undoing the case for reader response analysis. इस सेक्शन के अंदर फिश ऑथर के बारे में बात कर रहे हैं। किसी भी टेक्स्ट के अंदर ऑथर का इंटेंडेड मीनिंग छुपा होता है, मतलब ये कि ऑथर क्या कहना चाह रहा है, उसकी इंटेंशंस क्या हैं, वो टेक्स्ट के अंदर छुपी होती हैं। अब रीडर अपने एक्सपीरियंस के ज़रिए ऑथर के मीनिंग को और इंटेंशंस को समझने की कोशिश करता है कि ऑथर इस टेक्स्ट के ज़रिए क्या कहना चाह रहा है। इसलिए text itself has no importance, text की खुद की कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, बल्कि इसके अंदर मौजूद ऑथर की इंटेंशन क्या है और रीडर का एक्सपीरियंस क्या है, ये मैटर करता है। ऑथर क्या कहना चाह रहा है और रीडर उसको कैसे समझता है, ये मैटर करता है। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास है ऑथर और रीडर। ऑथर ने एक वर्ड बोला ब्यूटीफुल, अब रीडर ने अपने मुताबिक उसे समझा, उसको क्या समझ आई वो उसने अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक देखा और उसे समझने में उसकी एजुकेशन, ओपिनियन, उसके कंसर्न सब कुछ शामिल होंगे। फॉर एग्जाम्पल, एक रीडर उदास है तो वो उसके मुताबिक समझेगा मीनिंग को। अब वो गरीब है या अमीर है, वो भी, वो चीज़ें भी रोल प्ले करेंगी। तो रीडर ने अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक समझा कि ऑथर क्या कहना चाह रहा है, उसकी क्या इंटेंशंस है इस वर्ड के पीछे, इसको बोलने के पीछे। तो ये है थर्ड पार्ट का मेन कंसर्न कि किसी भी टेक्स्ट के अंदर ऑथर की इंटेंशंस छुपी होती हैं, लेकिन रीडर अपने एक्सपीरियंस की बेसिस पर उस इंटेंशंस को समझने की कोशिश करता है।
लेकिन यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि जितने रीडर्स और इंटरप्रेटर्स होंगे उतने ही मीनिंग होंगे, तो किस तरह से ऑथर की इंटेंशन को रीडर के मीनिंग के साथ ऑथेंटिक बनाया जाए? मतलब हम कैसे समझेंगे कि रीडर का मीनिंग और ऑथर की इंटेंशन दोनों मिलकर ऑथेंटिक होंगे, कैसे उनकी ऑथेंटिसिटी का मतलब हम जायज़ा लें, उनका पता लगाएं। इसका जवाब मिलता है हमें फोर्थ और लास्ट पार्ट में, जो कि है इंटरप्रेटिव कम्युनिटीज़। फिश का मानना है कि इंटरप्रेटिव कम्युनिटीज़ बनानी चाहिए जिसके अंदर वो लोग मौजूद हों जो रीडिंग और राइटिंग दोनों से रिलेटेड इंटरप्रेटिव स्ट्रेटजीज़ को जानते हों, ताकि लिंग्विस्टिक मीनिंग और कॉन्टेक्स्ट दोनों को समझा जा सके। मतलब ये कि ऑथर क्या कहना चाह रहा है और रीडर क्या समझ रहा है, इन दोनों को समझ सकें। ऐसी कम्युनिटीज़ बनानी चाहिए जिसके अंदर रीडिंग और राइटिंग दोनों से रिलेटेड लोग हों जो इंटरप्रेटिव जो स्ट्रेटजीज़ हैं उनको जानते हों। फिर उन कम्युनिटीज़ की जो स्ट्रेटजीज़ हैं उनको इस्तेमाल करते हुए मुख्तलिफ वर्क्स का जायज़ा लिया जाए और फिर उस एनालिसिस को, उस ओवरऑल एनालिसिस को दुनिया के सामने रखा जाए और उन कम्युनिटीज़ के अंदर वक्त के साथ चेंजिंग्स लाई जाएं, मतलब न्यू लोग, न्यू जो एडिशंस हैं वो किए जाएं। तो ये है इंटरप्रेटिंग कम्युनिटीज़, मतलब ये कि ऐसी कम्युनिटीज़ जो अपने मुताबिक टेक्स्ट को इंटरप्रेट करें अपनी स्ट्रेटजीज़ के मुताबिक। तो ये फोर पार्ट्स हैं इस एसे के। Introduction, then second part the case for reader response analysis, third part undoing the case for reader response analysis और fourth part interpretive communities. So overall अगर हम इस एसे को समझें, इसका मेन और सिंगल पॉइंट क्या है, तो वो ये है कि meaning are not extracted but made and made not by encoded forms but by interpretive strategies that call forms into being. मतलब ये कि हम ये ऐसी स्ट्रेटजीज़ बनाएं जहाँ से मीनिंग ड्रॉ कैसे किया जा सके इंटरप्रिटेशन के ज़रिए, ना कि टेक्स्ट के ज़रिए। कि ऐसी स्ट्रेटजीज़ बनाई जाएं जिसमें मुख्तलिफ रीडर्स हों जो जानते हों उन स्ट्रेटजीज़ को रीडिंग और राइटिंग की, मतलब राइटिंग की स्ट्रेटजीज़ को भी जानते हों और रीडिंग की भी, फिर वो टेक्स्ट को एनालाइज करें और लोगों के सामने रखें, ताकि हम सिर्फ टेक्स्ट पे डिपेंड ना करें बल्कि उन एनालिसिस पे मेनली डिपेंड करें और समझ सकें कि हम मेन पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। तो ये है one single point of view इस पूरे एसे का। तो यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा आज का ये लेक्चर। उम्मीद है आपको समझ आई होगी इस लेक्चर की। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हैं आप कमेंट्स में छोड़ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी उनके जवाब देने की। और इसके अलावा भी किसी टॉपिक पर आप चाहते हैं कि मैं लेक्चर बनाऊं या वीडियो बनाऊं तो आप वो भी कमेंट्स में कह सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।